Good afternoon my dear students. आज हम करेंगे Phrases. देखो आप कितने भी बुक्स देखो उसमें आपको Phrases के ओनली थ्री टाइप्स मिलेंगे, लेकिन आज इस वीडियो के बाद आपका जो Phrases का जो कन्फ्यूजन है वो क्लियर हो जाएगा। I am PINKI Sharma, your friend, your teacher. Let's start my dear students. सबसे पहले आपने ये नाम तो सुना ही होगा भी Phrase क्या होते हैं। तो हम यहाँ पे दो सेंटेंस हमने लिए हैं, राम ईट्स बनानाज, सेकंड है, अब यहाँ पे फर्क देखना आप, my friend Ram is eating sweet bananas. तो यहाँ पे जो एक वर्ड होता है वो noun का काम करता है, या एक जो वर्ड होता है वो या noun हो सकता है, adjective हो सकता है, adverb हो सकता है। लेकिन वो Phrase कब बनता है? जब उसमें एक से ज़्यादा वर्ड्स आ जाते हैं, यानी कि जब एक से ज़्यादा वर्ड्स मिलकर noun का, adjective का या adverb का काम करते हैं तो वो हमारे Phrase कहलाते हैं। अब एक जो हमारा दूसरा जो एग्जाम्पल है यहाँ पे देखेंगे, my friend Ram is eating sweet bananas. तो यहाँ पे हमने देखा my friend Ram, यानी कि अब जो राम है एक noun है और my friend और उसके साथ जुड़ा हुआ है, राम के बारे में बता रहा है, राम कौन है? My friend. तो यहाँ पे ये एक से ज्यादा वर्ड हो गए हैं और noun का काम कर रहे हैं, तो ये क्या बन गया हमारा Phrase बन गया। और क्योंकि noun का काम कर रहे हैं ये noun phrase हो गया। यहाँ पे is eating, अब यहाँ पे इज हमारी हेल्पिंग verb है, ईटिंग हमारी verb है। वैसे इज जो हमारा बी का फॉर्म होता है तो वो भी हमारी verb में आता है। अब अकेला कोई ईट होता या वर्क वगैरह या कोई अलग ओनली verb की फर्स्ट फॉर्म होती, उसके साथ उसकी है, वो कोई हेल्पिंग verb नहीं लगी होती, तो हम उसको एक मानते और फिर वो हमारी क्या होती, Phrase नहीं कहलाती, फिर वो हमारी ओनली verb कहलाती। ऐसा ही स्वीट बनानाज, अगर ओनली बनाना बनानाज होता तो वो noun हो जाता, लेकिन अब बनानाज के लिए ही क्या एक वर्ड और यूज हो गया यहाँ पे, स्वीट। बनाना कैसा है, स्वीट है। तो यहाँ पे दो वर्ड्स noun के लिए यूज किए हैं, तो ये हमारी क्या बन गई है, Phrase. तो अब हम एक बार इसकी डेफिनेशन देखते हैं, Phrase को की डेफिनेशन से हमें और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। कहता है एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स, यानी कि वर्डों का एक समूह, which has no combination of subject and verb, जिसके अंदर सब्जेक्ट का और verb का कोई कॉम्बिनेशन नहीं होता, and which gives no complete sense, और ना ही वो कंप्लीट सेंस देता है, उसको हम क्या कहते हैं, Phrase कहते हैं। अब देखो जो हमने इसकी जो परिभाषा हमने देखी है। अब यहाँ पे देखें जैसे माय फ्रेंड राम, अभी देखो क्या कंप्लीट सेंस दे रहा है, माय फ्रेंड राम, मेरा दोस्त राम, उससे आगे कुछ हमें नहीं पता चल रहा है। तो ये क्या है, क्या ये एक सब्जेक्ट और verb का कॉम्बिनेशन है? तो सब्जेक्ट और verb का कॉम्बिनेशन भी नहीं है। उसके बाद is eating, क्या वो यहाँ पे is eating में सब्जेक्ट और verb का कहीं कॉम्बिनेशन है, यानी कि दोनों इकट्ठे हैं? नहीं है। उसके बाद स्वीट बनाना, क्या सब्जेक्ट और verb का कॉम्बिनेशन है? नहीं है। लेकिन क्या है, एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स है। My friend Ram group of words है, यानी कि कुछ शब्दों का समूह है। Is eating ये भी ग्रुप ऑफ वर्ड है। स्वीट बनानाज ये भी क्या आपका ग्रुप ऑफ वर्ड है। तो यहाँ पे दो कंडीशन, यानी कि किसी भी ग्रुप ऑफ वर्ड को Phrase बनने के लिए कितनी कंडीशन जरूरी है। अब यहाँ पे जो हमारी परिभाषा है इसी को देखेंगे, उसमें देखो कंडीशन क्या है, एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स, एक तो ग्रुप ऑफ वर्ड्स होगा, उसमें सेकंड कंडीशन क्या है, उसमें कोई कॉम्बिनेशन जो है सब्जेक्ट और verb का कॉम्बिनेशन नहीं होगा। और तीसरा क्या है, वो इनकम्प्लीट सेंस देता है, यानी कि कंप्लीट सेंस नहीं देता है, कोई कंप्लीट सेंस नहीं देता, यानी कि जब तीन चीजें ये कंप्लीट करेगा तभी वो क्या बनेगा, Phrase बनेगा। तो my father, sorry my friend Ram, ये क्या है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स भी है, सब्जेक्ट और verb का कॉम्बिनेशन भी नहीं है, और इनकम्प्लीट सेंस यानी कि सेंस तो दे रहा है लेकिन कंप्लीट सेंस नहीं दे रहा। तो तीनों कंडीशन यहाँ कंप्लीट हो रही है, तो इसलिए ये क्या बन गया है, Phrase बन गया है। अब उसके बाद कहता है is eating, ये भी हमारी एक Phrase है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, इज और ईटिंग दोनों वर्ड मिलके हैं तो ग्रुप ऑफ वर्ड है, सब्जेक्ट का और verb का कॉम्बिनेशन भी नहीं है, और इनकम्प्लीट सेंस दे रहा है कि खा रहा है, ये नहीं पता चल रहा है कौन खा रहा है, क्या खा रहा है, ठीक है। तो ये भी क्या बन गया हमारा, Phrase बन गया। अब आपने क्या देखा कि सेंटेंस के कुछ जो छोटे-छोटे जो पार्ट्स होते हैं ना, वो यानी कि सेंटेंस एक बड़ा, बड़ा हिस्सा होता है और उसके जो Phrase होती है ना वो सेंटेंस के अंदर ही वो पार्ट्स होते हैं। I think अब आपको ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब हम चलेंगे, अब हमें एक बात तो क्लियर हो गई है कि Phrase कभी अकेला वर्ड नहीं होता, यानी कि Phrase हम किसको बोलते हैं, जब वो एक से ज्यादा वर्ड होते हैं। दो वर्ड्स की भी Phrase हो सकती है, तीन की भी, चार के भी, पांच के भी। तो आपको अपने माइंड में ध्यान रखना है, Phrase वो केवल और केवल तभी कहलाती है जब वो एक से ज्यादा वर्ड होते हैं, सब्जेक्ट और verb का जब वो कॉम्बिनेशन नहीं होते, वो इनकम्प्लीट सेंस देते हैं, ठीक है, क्योंकि अगर कंप्लीट सेंस देंगे तो वो तो सेंटेंस बन जाएगा, फिर Phrase तो रहेगा ही नहीं।
ओके, आई थिंक अब आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब हम कर रहे हैं भाई जो Phrase, हमें ये तो पता चल गया हाँ भाई Phrase होती हैं। अब हम इस वीडियो में देखेंगे Phrase कितनी टाइप्स की होती है। जनरली आप अपने है बुक्स वगैरह देखोगे, आपकी अपनी ग्रामर वगैरह की बुक्स वगैरह देखोगे तो उसमें आपको मोस्टली ओनली थ्री टाइप्स की phrases दी जाती हैं, लेकिन रियलिटी ये नहीं है। Phrases के मोस्ट यानी कि टेन टाइप्स होते हैं जो आज आपको अच्छे से क्लियर हो जाएँगे और phrases क्लियर होने के बाद आपको क्लोज समझ में आ जाएँगे। noun phrase, देखो जैसा नाम है noun phrase, जिसमें जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स होगा और noun का काम करेगा। अब आपको पता है noun का यूज हम कितनी जगह पे कर सकते हैं, दो चीज, दो, दो प्लेस पे हम noun का यूज कर सकते हैं। एज ए सब्जेक्ट यूज कर सकते हैं noun को और एज ए ऑब्जेक्ट हम यूज कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे हमने एक सेंटेंस लिया, a beautiful girl asked me my name. अब अ ब्यूटीफुल गर्ल, अब गर्ल क्या है, एक noun है, लेकिन noun से पहले क्या लगा है, अ ब्यूटीफुल, यानी कि थ्री वर्ड्स मिल गए। अब थ्री वर्ड मिल गए, अगर गर्ल अकेला होता तो वो noun हो जाता, लेकिन इसके साथ क्या वर्ड और ऐड हो गए हैं, अब ब्यूटीफुल, तो ये क्या बन गया, हमारा noun phrase बन गया। आस्क्ड मी माय नेम। उसी के बाद a child in the car shouted for help. अब कहता है एक चाइल्ड, एक बच्चा, अब चाइल्ड क्या है, एक noun है, और किसमें है, इन the car. अब उसकी, उसके बारे में और बता दिया। अब जो चाइल्ड हमारा जो noun है एज ए सब्जेक्ट यहाँ पे noun काम कर रहा है, और यहाँ पे इन the car यानी कि एक से ज्यादा वर्ड हो गए हैं, तो यह क्या बन गया, noun phrase बन गया है। उसके बाद थर्ड एग्जाम्पल में देखेंगे, they stole a huge expensive car. अब देखो हमने जो टू एग्जाम्पल देखे वहाँ पे तो जो noun phrase था एज ए सब्जेक्ट यूज हुआ था, वो सब्जेक्ट के प्लेस पे यूज हुआ था noun phrase, लेकिन यहाँ पे जो noun phrase है वो एज ऑब्जेक्ट के रूप में यूज हो रहा, हुआ है, क्योंकि noun का यूज हम सब्जेक्ट के रूप में और ऑब्जेक्ट के रूप में कर सकते हैं। तो सेम वे में noun phrase का यूज भी हम एज ए सब्जेक्ट और एज ऑब्जेक्ट दोनों रूप में कर सकते हैं। They stole a huge expensive car. अब यहाँ पे देखेंगे दे स्टोल, अब उन्होंने क्या चुराई, अ ह्यूज एक्सपेंसिव, एक बड़ी और बहुत कीमती जो गाड़ी थी, कार थी, वो चुरा ली। तो ह्यूज एक्सपेंसिव कार, अब अकेला कार होता तो noun हो जाता, लेकिन कार कैसी है, अ ह्यूज एक्सपेंसिव कार, ये भी कार के लिए noun के लिए यूज हुआ है। तो ये क्या हो गया, ये एक से ज्यादा वर्ड हो गए हैं, तो क्या बन गया, ये noun phrase बन गया है। I think आपको noun phrase समझ में आ गई होगी। आपको Phrase सिर्फ और सिर्फ पहले Phrase को समझना, फिर उसके पार्ट्स को समझना। Phrase का मतलब होता है जब वो एक से ज्यादा वर्ड जिसमें यूज हुआ हो, जो verb का और, और उसका सब्जेक्ट का जो कॉम्बिनेशन नहीं होगा और जो इन, इनकम्प्लीट सेंस जो देता है वो हमारा Phrase कहलाता है।
अब verb phrase, अब verb से पता ही चल रहा है जिसमें verb मिलेगी, यानी कि एक से ज्यादा verb जहां होंगी, जिस सेंटेंस में होंगी, वो हमारे verb phrase कहलाएंगे। जैसे यहाँ पे he is playing cricket, अब यहाँ पे इज है और प्लेइंग है, तो यानी कि प्ले, अगर ओनली प्ले होता तो एक verb हो जाती और एक अकेला वर्ड कभी Phrase हो नहीं सकता। लेकिन यहाँ पे इज है और प्लेइंग है, दोनों ये ऑक्सिलरी verb मानी जाती हैं। जो हमारे हेल्पिंग वर्ब्स हैं इनको हम ऑक्सिलरी वर्ब्स भी बोलते हैं। तो यहाँ पे इज और प्लेइंग दोनों क्या हैं, दो वर्ब्स हो गए हैं, तो ये क्या बन गया, दोनों मिलके इज और प्लेइंग दोनों मिलके वो एक Phrase बन गए हैं, इसलिए वो क्या बन गया हमारा verb phrase. आगे कहता है I can sing a song. अब यहाँ पे कैन हमारी जो है, कैन है, ये भी हमारी मॉडल जो मॉडल्स हैं, तो और उसके बाद सिंग है, ये भी हमारी verb है, तो दोनों मिलके क्या कर रहे हैं, एक verb, verb phrase का काम कर रहे हैं। तो ये हमारी verb phrase हो गई है। अगर यहाँ पे ओनली अकेली verb होती तो वो verb phrase नहीं कहलाती, यानी कि जब वो एक से ज्यादा हेल्पिंग verb और साथ में verb इकट्ठी होती है तभी वो Phrase, verb phrase बनती है, ये आपको ध्यान में रखना है। They have been playing football, अब यहाँ पे have been playing, अब यहाँ पे थ्री वर्ब्स यूज हो गई हैं एक साथ, यानी कि तो ये भी क्या बन गए, have been playing जो है ये हमारी verb phrase है। I think अब आपको अच्छे से verb phrase भी आप अच्छे से आइडेंटिफाई भी कर पाओगे और समझ भी पाओगे। अब उसके बाद हमारी होती है adjective phrase. Adjective क्या होते हैं, जो noun को, noun या प्रोनाउन को क्वालिफाई करते हैं वो हमारे क्या होते हैं, adjective कहलाते हैं, जो noun को क्वालिफाई करते हैं। ठीक है, तो ये कहता है he bought a beautiful white car. अब यहाँ पे देखो जो कार है, यदि यहाँ पे होता कि ही बोट ए कार तो वाइट कार होता, तो क्या बन जाता, adjective हो जाता। वाइट अकेला होता तो वाइट क्या आपका एक adjective हो जाता, लेकिन उस वाइट से पहले क्या लगा दिया, आ ब्यूटीफुल। ब्यूटीफुल भी क्या आपका ए और ब्यूटीफुल, ये आपके क्या हो गए हैं, ए भी adjective ही माना जाता है। आर्टिकल्स हैं वो हमारे जो adjective माने जाते हैं क्योंकि वो noun से पहले लगते हैं। अब यहाँ पे देखो adjective phrase क्या है, अब कार क्या है, वाइट। अगर होता है he bought white car, he bought white car, तो अकेला वर्ड होता वाइट, तो क्या होता वो हमारा adjective बन जाता। लेकिन यहाँ पे वाइट से पहले ब्यूटीफुल वर्ड भी यूज हुआ है, इसलिए वो क्या बन गया, यानी कि एक से ज्यादा वर्ड मिलके कार को, कार को क्या कर रहे हैं, क्वालिफाई कर रहे हैं, तो इसलिए क्या बन गया हमारा adjective phrase बन गया है। सेकेंड एग्जाम्पल देखेंगे, she gave me a glass full of milk. अब यहाँ पे जो मिल्क है वो हमारी noun है, ठीक है, अब जो ग्लास फुल ऑफ जो है, यानी कि कैसा है, ग्लास भरा हुआ है, उसकी विशेषता क्या है, भरा हुआ, दूध से भरा हुआ, फुल ऑफ मिल्क, यानी कि उसकी क्वालिटी बता रहा है, यानी कि यहाँ पे noun की जो क्वालिटी बताई जा रही है, ग्लास कैसा है, फुल ऑफ मिल्क, दूध से भरा हुआ है। तो क्योंकि full of milk, full one of two और मिल्क थ्री, यानी कि थ्री वर्ड यहाँ पे यूज हुए हैं, एज adjective का काम कर रहे हैं, तो ये क्या बन गया हमारा adjective phrase. तो आपको क्या ध्यान में रखना है, यदि एक adjective का यूज करके किसी noun को क्वालिफाई किया जा रहा है तो वो adjective कहलाता है, लेकिन जब वो एक से ज्यादा adjective यानी adjective का यूज करके जो है किसी noun को क्वालिफाई किया जाता है तो वो हमारा adjective phrase बन जाता है। यानी कि Phrase में क्या होता है, एक से ज्यादा वर्ड होते हैं। अब adverb phrase, जैसा कि आपको पता है adverb जो होते हैं, जो यानी कि एक वर्ड होगा, ओनली adverb होगी तो वो adverb कहलाएगी, लेकिन जब वो एक से ज्यादा एडवर्ब्स यूज किए किए जाएँगे तो वो क्या बन जाते हैं, adverb phrase, यानी कि एक से ज्यादा वर्ड हो जाएँगे। जैसे the cook was cooking very fast. अब फास्ट है, आपको पता है फास्ट क्या आपकी एक एडवर्ब्स है, adverb है। अगर अकेला ये होता sentence the cook was cooking fast, तो ये adverb कहलाता, लेकिन ये Phrase क्यों बन गया, क्योंकि इसके साथ वेरी वर्ड लग गया और वेरी लगने से फास्ट और वेरी दो वर्ड हो गए हैं, और जब एक से ज्यादा वर्ड का कॉम्बिनेशन बन जाता है तो वो क्या बन जाता है, हमारा Phrase बन जाता है। क्योंकि वेरी और फास्ट, यहाँ पे वेरी किसको कि, किसकी किसको क्वालिफाई कर रहा है, फास्ट को क्वालिफाई कर रहा है, इसलिए क्या बन गया हमारा adverb phrase बन गया है। She drives a car in a very high speed, यानी कि वो जो कार को एक ज्यादा हाई स्पीड में जो है चला रहा है, यानी कि यहाँ पे ड्राइव जो कर रहा है, ड्राइव करना क्या होता है, इस प्रकार से हमने क्या देखा, adverb phrase कब बनेगी, जब वो एक से ज्यादा वर्ड होंगे, यानी कि Phrase कब होगी, जब वो एक से ज्यादा वर्ड्स उसमें इंक्लूड होते हैं। She drives a car in a very high speed. अब जो ड्राइव करना क्या है, एक verb है, और verb को क्वालिफाई क्या कर रहा है, कैसे चला रही है, हाई स्पीड में चला रही है। किसकी क्वालिटी बता रहा है, ड्राइव करने की, यानी कि जो चलाने की जो क्वालिटी क्या है, हाई स्पीड में चला रही है। तो क्या है, किसको क्वालिफाई कर रहे हैं ये वर्ड्स, ये कर रहे हैं हमारी verb को क्वालिफाई, यानी कि ड्राइव को क्वालिफाई कर रहे हैं, इसलिए ये क्या है, in a very high speed. कितने वर्ड्स हो गए हैं, एक दो तीन चार पांच, यानी कि यहाँ पे फाइव वर्ड्स जो हैं वो किसका काम कर रहे हैं, adverb phrase का काम कर रहे हैं। उसके बाद prepositional phrase.
prepositional phrase कौन सी होती हैं? जो प्रीपोजिशन के बाद में जो noun अगर यूज होती हैं तो वो prepositional phrase कहलाती है। जैसे he is dancing on the roof, वो कहाँ डांस कर रहा है? ऑन the roof. On क्या है? आपकी एक प्रीपोजिशन है, और इसका यानी कि जब कोई प्रीपोजिशन दे रखी हो और उसका अपना एक ऑब्जेक्ट उसके साथ में दे रखा हो और वो noun हो तो वो आपका prepositional phrase कहलाता है। ठीक है, अगर ऑब्जेक्ट नहीं होगा किसी प्रीपोजिशन का तो वो आपका Phrase नहीं कहलाएगा, यानी कि फिर वो prepositional phrase नहीं कहलाएगी। अब यहाँ ऑन के बाद जो है the roof, इसका जो the roof है वो ऑन का ऑब्जेक्ट है, इसलिए ये क्या बन गया आपका prepositional phrase बन गया है। सेकेंड एग्जांपल देखेंगे, he looked at the black board. अब एट आपकी एक प्रीपोजिशन है, उसके बाद क्या है the black board, कहाँ देख रहा है? एट the black board. तो यहाँ पे कई वर्डों का समूह हो गया है, ठीक है, और एट क्या आपकी एक प्रीपोजिशन है और प्रीपोजिशन का क्या है? ऑब्जेक्ट दे रखा है, तो ये क्या कहलाएगी आपकी prepositional phrase कहलाती है। I think अब आपको prepositional phrase को पहचानना भी आ गया होगा। उसके बाद है infinitive phrase. अब infinitive का के लिए हमें पता होना चाहिए भाई infinitive क्या होता है। infinitive में क्या लगता है? टू होता है प्लस verb की फर्स्ट फॉर्म होती है, ठीक है। अब infinitive phrase कौन सी कहलाएगी? जब आपका टू होगा प्लस verb की फर्स्ट फॉर्म दे रखी होगी, ठीक है, और उसके साथ क्या होगा? Verb की फर्स्ट फॉर्म और फिर उसके साथ कोई आपकी noun मिलेगी। जैसे टू गेट मनी, अभी इकट्ठा भी पैसे प्राप्त करना, टू गेट मनी, ये infinitive phrase है आपका। यहाँ पे आप कैसे इसको आइडेंटिफाई करोगे? यहाँ पे आपको टू मिल जाएगा, साथ में verb होगी और फिर उसमें एक noun होगी, तो आपका क्या बन जाएगा? वो infinitive phrase हो जाएगा। To get money is an ambition of everybody, यानी कि पैसे प्राप्त करना जो हर हर एक इंसान की एक इच्छा होती है, एम्बिशन होती है। I enjoy to drive a car, अब मैं I enjoy, अब to drive, to drive, to और ड्राइव, अगर दोनों ही, अगर ये कार नहीं होता तो ये infinitive phrase नहीं होता, ओनली infinitive कहता कहलाता, लेकिन यहाँ पे एक कार और एक्स्ट्रा वर्ड जुड़ गया है, इसलिए क्या बन गया है? infinitive phrase बन गया। I think अब आपको infinitive phrase को भी पहचानना आ गया होगा। आपको क्या मिलेगा? टू मिलेगा प्लस verb की फर्स्ट फॉर्म मिलेगी और उसके साथ आपको कोई noun मिलेगी। उसके बाद Gerund phrase, Gerund में क्या होता है? Verb की पहली फॉर्म प्लस आईएनजी होता है और वो noun का काम करता है। Gerund हमेशा एज ए noun यूज किया जाता है। आपने कई बार देखा होगा जब आपका कोई सेंटेंस बना होता है तो वो आपका verb की पहली फॉर्म प्लस आईएनजी से भी शुरू होता है, वो आपका टू से भी शुरू हो सकता है, यानी कि infinitive से भी शुरू होता है। मैं आपको एक जो अगली जो वीडियो बनाऊंगी उसमें मैं आपको बता दूंगी कि हम कितने प्रकार के सब्जेक्ट्स यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम यही कर रहे हैं। Gerund phrase कब होगी? जब आपकी verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी होगा और साथ में हमारे एक से ज्यादा वर्ड, अ, जो है noun के जो काम कर रहे होंगे और ऐड हो-, होंगे, तो वो हमारा क्या बन जाएगा? Gerund phrase. Gerund phrase क्यों होगा? क्योंकि verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी है तो Gerund होती है और साथ में फिर उसके और भी वर्ड ऐड होते हैं और वो सभी वर्ड मिलके एक noun का काम कर रहे होते हैं। अब यहाँ पे क्राइंग ऑफ ए बेबी, यानी कि क्राइंग ऑफ ए बेबी यानी कि एक बेबी की जो चिल्लाहट है, यानी कि इकट्ठा है ये क्राइंग ऑफ ए बेबी यानी कि बेबी की चिल्लाहट, एक बच्चे की जो चिल्लाहट या रोना है, डिस्टर्ब्स मी, वो मुझे डिस्टर्ब कर देता है, यानी कि बच्चे का रोना मुझे डिस्टर्ब करता है। तो क्राइंग ऑफ ए बेबी यहाँ पे फोर वर्ड्स हो गए हैं, इसलिए क्या बन गया ये Phrase बन गया। और Phrase कौन सा बना? Gerund phrase बना। Gerund phrase कैसे बना? क्योंकि verb की फर्स्ट फॉर्म क्राइंग जो वर्ड है ये verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी है और ये एक Gerund होता है और इसके साथ एक्स्ट्रा वर्ड जुड़ गए हैं तो इसलिए Phrase, phrase बन गया है। उसके बाद है I started writing a letter. अब यहाँ पे राइटिंग जो वर्ड है वो आपका क्या है, एक Gerund है। अगर I started writing होता तो ये Gerund होता ओनली, Phrase नहीं कहते, लेकिन इसके साथ ए लेटर और जुड़ गया है, यानी कि एक्स्ट्रा वर्ड और जुड़ गए हैं, तो ये क्या बन गया फिर Gerund phrase बन गया। अगर ओनली verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी आता है और वो noun का काम करता है तो Gerund कहलाता है, लेकिन यदि उसके साथ एक या दो वर्ड और एक्स्ट्रा ऐड हो गए हैं और वो सारा मिलके noun का काम कर रहे हैं तो वो हमारा Gerund phrase कहलाता है। राइटिंग ए लेटर, पत्र लिखना, तो ये हमारा इकट्ठा हो गया है और ये noun का काम कर रहे हैं, इसलिए हमारा कौन सा बन गया, ये Gerund phrase बन गया है। उसके बाद है हमारा participle phrase. Participle phrase में देखो, running on the road he fell down, यानी कि रनिंग ऑन द, अब देखो, अब आप एक थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन होगा पार्टिसिपल में और Gerund में, थोड़ा एक डिफरेंस बता देती हूँ, उसको अपने माइंड में हमेशा याद रखना। Gerund noun का काम करता है, जबकि जो पार्टिसिपल है वो एक adverb adjective का काम करता है। Adjective का काम करेगा तो आपको उसके साथ क्या मिलेगा, noun मिलेगा। Running on the road he fell down. अब देखो आपको याद रखना पार्टिसिपल और Gerund में एक तो कॉमन चीज होती है, दोनों में ही verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी लगती है, यानी कि ये तो दोनों में एक सिमिलरिटी होती है, लेकिन दोनों में डिफरेंस क्या होता है, पार्टिसिपल में और Gerund में फर्क ये होता है, दोनों में verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी तो होता है, लेकिन दोनों जो काम करते हैं, यानी कि Gerund तो noun का काम करता है और पार्टिसिपल जो आपका adjective का काम करता है।
तो यहाँ पे आपकी हिंदी जैसे दौड़ते हुए, खेलते हुए, इस टाइप से आपकी हिंदी बनेगी। तो रनिंग ऑन द रोड यानी कि रोड पे दौड़ते हुए ही फेल डाउन, वो गिर गया। तो रनिंग ऑन द रोड ये क्या बन गया आपका? participle phrase बन गया। उसके बाद है conjuctional phrase, जैसे कंजक्शन से क्या बन गया आपका? conjuctional phrase. अब देखो, he worked hard so that he may pass. अब यहाँ पे सो दैट से हमने दो वर्ड को जोड़ दिया, he worked hard he may pass. तो यहाँ पे दो वर्ड्स हैं और इनको दोनों को कंजक्शन से जोड़ा गया सो दैट से, और दोनों जो हमारा कंजक्शन है वो एक से ज्यादा है, सो और दैट दो वर्ड हो गए हैं और एक से ज्यादा होते ही वो क्या बन जाते हैं, हमारे Phrase बन जाते हैं। अगर यहाँ पे होता only he work hard so he may pass, so he pass, तो यहाँ पे क्या होता, फिर वो कंजक्शन कहलाता, फिर वो Phrase नहीं बनता। लेकिन यहाँ पे सो दैट है तो इसलिए कंजक्शन conjuctional phrase हो गया। तो conjuctional phrase को तो हम इजीली जान सकते हैं, जब एक कंजक्शन का यूज होगा तो वो कंजक्शन कहलाएगा। लेकिन जैसे not only but also so that, ठीक है, हैड बेटर, ये जो यानी कि जब वो जोड़े में या जोड़ों में जब यूज होते हैं कंजक्शन तो वो conjuctional phrase कहलाते हैं। उसके बाद हमारा इंटरजेक्शन phrase, और आपने कई बार देखा होगा कि कुछ ऐसे इंटरजेक्शन होते हैं जो उसमें क्या होता है कि एक से ज्यादा वर्ड उसमें यूज होते हैं इंटरजेक्शन के रूप में, जैसे what a pity, he is dead. तो यहाँ पे interjection what a pity, three words का यूज हुआ है तो क्या बन गया, इंटरजेक्शन तो है ही है, ठीक है, लेकिन क्या बन गया, ये Phrase बन गया है। लेकिन अगर आउच वर्ड होता, आउच एक वर्ड हो गया है तो वो क्या होता, ओनली इंटरजेक्शन कहलाता। वैसे ही हुर्रा, अगर एक वर्ड यूज हुआ है तो क्या होता, वो इंटरजेक्शन कहलाता, फिर वो Phrase नहीं बनता। तो माय डियर स्टूडेंट्स, आपको ये अब एक बात तो आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी कि कोई भी वर्ड Phrase कब बनता है, जब वो एक से ज्यादा वर्ड्स उसमें ऐड किए जाते हैं। आई थिंक आपको अच्छे से ये समझ में आ गया होगा और आपका Phrase कौन सी होती हैं, Phrase क्या होती हैं, ये आप अच्छे से क्लियर हो गया होगा और आप इजीली phrases को पहचान भी पाओगे। और ये वीडियो इसलिए ज़्यादा आपके लिए इम्पोर्टेंट बनती है क्योंकि जब कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स वगैरह होते हैं तो phrases से आजकल जो है ये जनरल जो ग्रामर का जो टॉपिक होते हैं उसमें ये phrases पूछ ली जाती हैं, इसलिए ये जो टॉपिक है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाता है। यदि आपको मेरी वीडियो से कुछ फ़ायदा हो रहा है, यदि आपको ये समझ में आ रहा है तो please like, share and subscribe my channel. Thank you my dear students.